देश कोरोना के खिलाफ जंग लड़ रहा है। इस जंग में कॉरपोरेट जगत भी बड़ी भागीदारी निभा रहा है। तो आज दिन भर ABP न्यूज पर कॉरपोरेट जगत की बड़ी हस्तियां होंगी जो ये बताएंगी कि कोरोना के इस संकट काल में किस तरह से उन्होंने मदद के लिए अपना हाथ बढ़ाया। तो शुरुआत एमजी मोटर्स के एमडी और प्रेसिडेंट राजीव छाबा के साथ, उनके साथ बातचीत कर रहे हैं हमारे सहयोगी दिबांग।
नमस्कार, मैं हूं Dibang. India versus corona corporate special में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे साथी हाथ बढ़ाना, और मेरे साथ इस खास बातचीत में मौजूद रहेंगे राजीव छाबा, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं एमजी मोटर्स इंडिया के। आपका स्वागत है। राजीव जी, आपने इधर काफ़ी हाथ बढ़ाया, काफ़ी साथ दिया लोगों का, आ, विस्तार से कैसा रहा ये अनुभव?
एक्चुअली you know ये जर्नी है जो अभी आई थिंक खत्म नहीं हुई है, चल रही है और ये इवॉल्व हो रही है। और जब लास्ट ईयर जब मार्च अप्रैल से लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तब uh, uh, हमारी कंपनी में हम लोगों ने सोचना शुरू किया कि how can we help and problems क्या कौन सी हैं, क्या इश्यूज हैं। उस टाइम पे वेंटीलेटर का काफ़ी इशू आ रहा था, तो हमने वेंटीलेटर खुद कंपनी में अपना डिज़ाइन किया, वेंटीलेटर कंपनी के साथ कोलैबोरेट किया, हमने वेंटीलेटर 50% प्रोडक्शन बढ़वाया 3-4 महीने में उस कंपनी के साथ, बड़ौदा बेस्ड कंपनी थी, uh, उसमें किया। बट सबसे पहले हमने अपने एम्प्लॉयज़ को और डीलर को कॉन्फिडेंस देने की कोशिश करी कि हम जॉब्स किसी की नहीं जाएगी, सैलरी कट नहीं होगी, सब साथ में रहेंगे। तो एक कम्युनिटी की फीलिंग अपनी कंपनी में लेके आए।
जी।
आ, उसके बाद हमने बोला कि अब हम लोग सबकी सेफ्टी है तो कम्युनिटी, लार्जर कम्युनिटी के लिए क्या कर सकते हैं, कस्टमर्स के लिए क्या कर सकते हैं, आसपास जो हमारे प्लांट के लोग रहते हैं, जैसे प्लांट में हमारा बड़ौदा है, वहां के लिए क्या कर सकते हैं, गुड़गांव में हेड ऑफिस है, गुड़गांव में क्या कर सकते हैं। तो हमने फिर लोकल हॉस्पिटल के साथ टाई अप किया, उनके साथ पीपीई सप्लाईज करना स्टार्ट किया। 2.0 वर्जन जिसको हम आजकल बोल रहे हैं, जब ये सेकेंड वेव आ गई तो इसमें हमने आया कि ऑक्सीजन की शॉर्टेज हो गई है, तो हमने ऑक्सीजन कंपनीज की शॉर्टेजेस के साथ काम करना शुरू किया। वेव 1 में हमने मास्क बनाने का भी काफी काम किया, बट इस बार हम लोगों ने बेड पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं, recyclable bed, covid beds extra जो हॉस्पिटल में लग रहे हैं उनको हम सप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं, ऑक्सीजन हमने करा है और कॉन्सेंट्रेटर मंगाए हैं, और एम्प्लॉइज के लिए generally you know insurance increase करना, कुछ अनफॉर्चुनेटली कॉन्ट्रैक्टर एम्प्लॉइज वगैरह में अ, कुछ फैटेलिटीज भी हो गई हैं अनफॉर्चुनेटली कॉन्ट्रैक्टर एम्प्लॉइज में, तो उनके लिए ऑल्टरनेट एम्प्लॉयमेंट देखना, तो ये सब काफी काम करने की कोशिश हो रही है।
जी। आप तो एक बड़ी बात कह रहे हैं आप कि ले ऑफ नहीं हुआ, क्योंकि इस दौरान तो ले ऑफ बहुत हुए। तो क्या आपने जो सैलरी में कट किया लोगों की कि हम आपको रखेंगे पर भैया कम सैलरी देंगे, इस तरह की कोई बात हुई?
नहीं, हमने जब स्टार्ट किया लास्ट ईयर तो हमने लोगों को ये बोला कि एक चीज क्लियर है कि हम किसी को भी निकालेंगे नहीं जॉब से एंड सैलरीज पूरी टाइम पे मिलती रहेंगी। That's how we started. उसके बाद हमने बोला सैलरी इंक्रीज नहीं दे पाएंगे शायद, लेकिन as the luck would have been auto में इंडस्ट्री में थोड़ा कार की डिमांड रही और विद इन द इंडस्ट्री हमारी कारों की डिमांड भी काफी अच्छी रही, तो हमने इनफैक्ट लोगों को सैलरी इंक्रीज भी दी लास्ट ईयर और प्रमोशंस भी दिए। तो ना ही हमने शुरू में जब so this whole journey you know keeps evolving as we say. तो पहले हमने बोला जॉब नहीं जाएगी, सैलरी कट नहीं होगी, फिर धीरे धीरे हमने सैलरी इंक्रीज भी दी डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन. अब जो वेव टू आई है इसमें भी हमने वही किया कि किसी की जॉब नहीं जा रही है, बट सैलरी कट भी अभी तक नहीं करी है, सैलरी इंक्रीज की बात अभी हम नहीं कर रहे हैं, so that's the only change.
पर ये तो बड़ी बात है क्योंकि यहाँ तो जॉब्स भी जा रही हैं और सैलरी तो जाहिर है बिल्कुल नहीं है लोगों की। आ, ये बताइए कि वेंटिलेटर्स में जब आप घुसे तो किस तरह के चैलेंजेस थे और क्यों आपने सोचा कि वेंटिलेटर्स में मदद करनी चाहिए, ये ख्याल कहाँ से आया?
सी अगेन, हमारी कंपनी में uh, एक अच्छी बात यह है कि हमने एक ग्रुप बनाया हुआ है कॉल एमजी सेवा। तो ये एक हमारा वॉलंटियर्स का ग्रुप है जो कि 10-12 लोगों से शुरू हुआ था, आज के दिन में 30 लोग हैं उसमें। और हम बोलते हैं कि हमारी जो सोसाइटी में जो इश्यूज चल रहे हैं उनको आप आइडेंटिफाई करो एंड हमने कुछ फंड्स एलोकेट करने की कोशिश करते हैं। एंड बाय द वे ये बात ऑल्सो मैं बताना चाहता हूं कि हमारे यहाँ कोई सीएसआर का फंड नहीं है, because CSR as per government mandate profitable companies में लगता है। अभी तो हम लॉस बना रहे हैं, तो हमारा ये ब्रांड बिल्डिंग का पार्ट है, कम्युनिटी बिल्डिंग का पार्ट है। तो हमने बोला कि इस ग्रुप में बात करते हैं प्रॉब्लम्स कौन-कौन सी फेस कर रहे हैं। तो लास्ट ईयर एकदम से इफ यू रिकॉल कि वेंटीलेटर का आया कि वेंटीलेटर हमारे कंट्री में शॉर्टेजेस हैं, तो हम लोगों ने वेंटीलेटर के प्रॉब्लम को सॉल्व किया कि क्या हम खुद बना सकते हैं। तो हमने हमारी इंजीनियरिंग टीम ने बनाने की कोशिश करी, प्रोटोटाइप बना भी दिया, बट देन वी रियलाइज कि we can not have a faster you know ventilator design, क्योंकि जो गवर्नमेंट की क्वालि-, सारी क्वालिफिकेशंस भी क्लियर करे, because it's a very complicated piece and, and आपको मेडिकल अप्रूवल्स चाहिए होती हैं, सब चाहिए होता है। फिर हमने क्या किया, बड़ौदा में हमारे एक वेंटीलेटर का फैक्ट्री ऑलरेडी थी मैक्स करके, एंड अशोक भाई उनके ओनर हैं, आईआईटी के, कानपुर के हैं वो। तो उनके वो 10-12 वेंटीलेटर महीने के बनाते थे, हमने उसको 400 वेंटीलेटर पर मंथ में लेके चले गए 3 महीने के अंदर। तो सारी जो हमारी इंजीनियरिंग कैपेबिलिटी है टीम की, सप्लाई चेन के इश्यूज हैं, आपके जो कंपोनेंट्स इतने सारे सप्लायर से आ रहे थे उनके इश्यूज हैं, plus IT efficiencies improvement, HR issues, तो हमारी टीमों ने मिलकर काम किया। अब 10 वेंटीलेटर 15 वेंटीलेटर पर मंथ से हम 400 पे लेके गए। तो इस तरह से हमने उसको सॉल्व किया। इस बार जब प्रॉब्लम शुरू हुई वेव टू की, तो पता चला कि ऑक्सीजन की शॉर्टेज है। तो हम अब हम हमारा जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है उनको आइडिया लग गया था हमारी इंजीनियरिंग कैपेबिलिटी का। तो इनफैक्ट जो local administration came to us कि आप ऑक्सीजन में कुछ हेल्प कर सकते हैं, तो हमने एक देव नगर प्लांट है तो वो 30 सिलेंडर पर घंटा बना रहे थे, हमने उसको 50 सिलेंडर पर घंटा विद इन वन मंथ अपनी अगेन इंजीनियरिंग की एबिलिटी को उनको देके हमने कर दिया है। इनफैक्ट दूसरा ऑक्सीजन प्लांट भी अब हमारे से सपोर्ट मांग रहा है बड़ौदा में, जो कि हम करना चाहते हैं।
तो इसमें जो आपने मदद की वो फाइनेंशियली मदद की, टेक्निकली मदद की, मैन पावर के हिसाब से मदद की, किस तरह से मदद आपने दी, एक्सटेंड कैसे की?
हाँ, तो इसमें दो चीजें करी हमने, अपनी टीम बनाई, तो हमारे जैसे मेंटेनेंस के लोग हैं, हमारे कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो कर लगा, जो मशीनरी लगाते हैं उस यूनिट के लोग हैं, सप्लाई चेन परचेज के लोग हैं, आईटी के लोग हैं, तो ये पूरे हमने 10-12 लोगों की टीम भेजी, जैसे to start with ventilator plant में, ऑक्सीजन प्लांट में, कि देखो भी आप कि हम क्या-क्या इंप्रूव कर सकते हैं। See as you can imagine कि ये जो वेंटिलेटर कंपनीज हैं और ये ऑक्सीजन कंपनीज हैं, ये एमएसएमई सेक्टर में आते हैं जो हमने अप्रोच करा, ये they are not big plant, there are big plants also, but हमने एमएसएमई सेक्टर में अप्रोच किया। तो यहाँ पर इतनी कैपेबिलिटीज स्किल वाइज नहीं है, अपना काम वो जानते हैं, कर रहे हैं, लेकिन कैसे इंप्रूव करना है उसमें जो टूल्स चाहिए, जो उसमें थोड़ी हाई एंड इंजीनियरिंग स्किल्स चाहिए, इतने ज्यादा लोग वो लोग अफोर्ड भी नहीं कर सकते हैं। तो हमारी टीम ने ये सारी स्किल्स प्रोवाइड करी, फाइनेंशियल सपोर्ट का हमने ऑफर किया, but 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 thanks to you know Max Ventilator as well as ये देवनागरी, इन लोगों ने बोला कि नहीं हमें आपका पैसा नहीं चाहिए, हमें आप एक्सपर्टीज दीजिए। तो हमने, हम तैयार थे अपनी तरफ से, जैसे कि कंप्रेसर नया लगाना था, कुछ कूलिंग टावर लगानी थी, तो वी वर रेडी कि हम फाइनेंशियल, बट इन लोगों ने फाइनेंशियल हेल्प हमसे बिल्कुल नहीं ली, बट टेक्निकल हेल्प मांगी।
जी हाँ, ये बड़ी बात है। ये भी आपने किया कि आपने 100 गाड़ियां दी मेडिकल प्रोफेशनल्स को, डॉक्टर्स को, कैसे इस्तेमाल हो रहा है और ये आइडिया कहाँ से आया? ये तो सीधा ब्रांड प्रमोशन हो गया वैसे आपका।
तो ये नहीं, actually you can say it in your own way, but जब जैसे लास्ट हमने दो दो सिचुएशंस में गाड़ियां दी। लास्ट ईयर हमने uh, जब स्टार्ट किया तो जब वेव वन थी तो हमारे पास तो सारा लॉकडाउन चल रहा था, uh, गाड़ियां जो आपकी टेस्ट ड्राइव गाड़ियां होती हैं, डीलर्स पे गाड़ियां होती हैं, सारी वो खड़ी हुई थी। तो हमने बोला कि वहां पर डॉक्टर्स को, नर्सेस को, you know front end और वर्कर्स को जो शॉर्टेज है, कम्यूट नहीं कर पा रहे हैं, गाड़ियों की प्रॉब्लम है, तो कैसे करें। तो हमने हर सिटी में अपने डीलर्स को बोला कि अपनी गाड़ियां डाइवर्ट कर दो। तो it actually it was not very tough, but identification of problem was an issue. तो जब हमें आइडेंटिफाई हो गया कि हम ऐसे हेल्प कर सकते हैं, तो हमने वो गाड़ियां दी। साथ में आपको शायद ये भी पता हो कि हमने फिर अपनी कुछ हेक्टर में आइडिया आया इसी एमजी सेवा ग्रुप में कि हम इसको एम्बुलेंस बना सकते हैं, तो हमने एम्बुलेंस बनाई लास्ट ईयर, हमने कुछ एम्बुलेंसेस दी। और इस बार हमने इस वेव टू से जस्ट पहले हमने नागपुर में स्पेशली, बिकॉज जो हमारे डीलर हैं वहां पर, उनका बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, हमने सात एम्बुलेंसेज वहां पर दी। तो इस बार वो एम्बुलेंसेस का काफी काम हुआ है वेव टू में टेस्टिंग में। इनफैक्ट नितिन गडकरी जी का फोन भी आया कि हमें और गाड़ियां आप दीजिए, तो फिर हम और गाड़ियां देने की एम्बुलेंसेस कोशिश कर रहे हैं। तो बेसिकली ये एमजी सेवा जो ग्रुप है, जो वॉलंटियर्स हैं, ये आइडेंटिफाई प्रॉब्लम सारी करते हैं कि कहाँ एम्बुलेंस की है, कहाँ शॉर्टेज है। अभी जैसे एक छोटा सा एग्जांपल आपको और देता हूँ, केरला में हमारे डीलर के थ्रू आया कि वहां पर दो लड़कियों ने, दो यंग लड़कियों ने, जिसको शायद आपने भी शायद टीवी पे कवर किया, वो उन्नीस बीस साल की लड़कियां हैं, उन्होंने बेसिकली डेड बॉडीज को मूव कर रही हैं वो, you know, क्योंकि डेड बॉडीज को मूव करने के लिए भी ट्रांसपोर्टेशन चाहिए, लॉजिस्टिक्स चाहिए, उन्होंने एनजीओ स्टार्ट करनी है, तो यंग लड़कियां, तो उन्होंने बोला कि हमें एम्बुलेंस भी चाहिए, तो हमने उनको भी एक एम्बुलेंस देने की हमने कमिट किया कि एक एम्बुलेंस बन रही है अभी हमारी आठ दस दिन में चली जाएगी। तो इस तरह की चीजें हम लोग लाइक you know लोगों से आइडियाज लेके उसको कर रहे हैं। तो ये ये कोई मिलियन डॉलर आइडियाज नहीं है या मिलियन डॉलर इनिशिएटिव नहीं है, बट ऐसे हमारे चालीस पचास इनिशिएटिव हैं जो कि हमारे एम्प्लॉइज कर रहे हैं। And it's it's a very good thing because it is our way to give it back. जितना हम अपनी कैपेसिटी में, कैपेबिलिटी में कर सकते हैं कम्युनिटी के लिए, हम करने की कोशिश कर रहे हैं।
जी हाँ, आपने हॉस्पिटल बेड्स में भी मदद की, उसमें भी आप हॉस्पिटल्स के साथ जुड़ रहे हैं, उसमें भी कर रहे हैं, उसका क्या विस्तार है?
तो उसमें जैसे अगेन हमारे एक एम्प्लॉई हैं मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट के, उन्होंने बोला कि uh, जो आजकल रिसाइकलेबल बेड काफी बन रहे हैं और उसका एक स्टार्टअप है जो रिसाइकलेबल बेड बना रहा है, और जितने ये कोविड में टेम्परेरी हॉस्पिटल्स ऐड हो रहे हैं, बेड्स ऐड हो रहे हैं, उसके लिए काफी ये यूजफुल हो सकते हैं। तो हमने बोला चलो इनिशिएटिव लेते हैं, उसको आप ट्राई करो। तो उन्होंने ट्राई किया, हमने हॉस्पिटल के साथ अटैच किया। तो हमने दो जगह, पूना में हमारे जो एमजी कस्टमर्स का क्लब एक है, तो एमजी कस्टमर्स क्लब भी काफी इस चीज को you know वॉलंटरी करने करने की कोशिश कर रहे हैं हॉस्पिटल के साथ। तो वहां से एक डिमांड आई, तो हमने कुछ पूना में सप्लाई किया। उत्तराखंड से डिमांड आई वहां के हमारे उत्तराखंड के डीलर के थ्रू कि वहां पर भी 200 बेड की रिक्वायरमेंट है, तो फिर हमने इन्हीं, तो बेसिकली हमने 200 बेड प्रोक्योर करके स्टार्टअप से हम उत्तराखंड में भी सप्लाई कर रहे हैं। तो इस तरह से you know different needs हैं। एंड सारा you know I am very happy to say कि ये ये नहीं कि मैनेजिंग डायरेक्टर मैंने बोला ऊपर से कि आ, हमें ये काम करना है या हमारा सीएसआर फंड है, हमने सीएसआर फंड दे दिया। ये सारा एम्प्लॉइज की वीकली मीटिंग होती है जो मैं खुद चेयर करता हूं और वहां से आइडियाज आते हैं और उसको हम एक्सपेंड करते हैं।
जी हाँ, तो एक बात तो साफ है कि आप सबको नींद बहुत अच्छी आ रही होगी आजकल, जो कि एक बड़ी बात है। मैं मैं ये पूछना चाह रहा था कि आ, इसको आप जो एमजी की बड़ी सोच है, जिस तरह का रास्ता आप आगे खोलना चाहते हैं, उससे कैसे जोड़ते हैं इस सारे काम को?
सी, मेरे हिसाब से एक चीज जो आई होप कोविड के बाद और क्लियर हो जाएगी, और ये कुछ चीजें वेस्टर्न कंट्रीज में, स्पेशली अमेरिका वगैरह में, सिलिकॉन वैली में काफी ऑलरेडी चल रही है बातें कि you know आज के दिन में आप जो हम हमारा जो बिजनेस का एक आइडिया होता था कि you have to maximise the profit for your shareholder, you know ये एक लॉजिक होता था जो हमने एमबीए में हर सब, सबने पढ़ा हुआ है कि हर कंपनी की एक जो एक रीजन होता है एग्जिस्टेंस का, वो होता है कि आप प्रॉफिट मैक्सिमाइज करिए शेयर होल्डर के लिए, ये आपका एमबीए में चैप्टर होता है। अब जो शेयर होल्डर की लैंग्वेज है वो धीरे धीरे चेंज होकर स्टेक होल्डर पे जा रही है। स्टेक होल्डर में आपके एम्प्लॉइज भी हैं, कस्टमर्स भी हैं, सप्लायर्स हैं, वेंडर्स हैं, एनवायरनमेंट है, you know environment भी आपकी एक स्टेक होल्डर है क्योंकि उसका भी ध्यान रखना है। तो ये सिलिकॉन वैली से कॉन्सेप्ट काफी बढ़ता चला जा रहा है। अगर आप वहां पर देखेंगे कि वहां के सीईओज वगैरह काफी इन्वॉल्व हो रहे हैं इन सब इश्यूज में। मेरे हिसाब से इंडिया में टाइम आ चुका है जब हम कॉर्पोरेट लोगों को भी You know we have to improve our involvement in this community issues and community things.
एक बात जो देखने आई कि अगर पिछले साल की बात करें तो करीब 18 फीसदी ऑटो सेक्टर में खासतौर पे कार्स और कार्स और एस यू के मामले में कमी हुई, आपका उसमें करीब 70 फीसदी से ज़्यादा आप में बढ़ोतरी हुई, इसको आप कैसे देखते हैं? ये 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 कैसे हुआ, वजह क्या है इसकी?
Actually you know to to be fair, सत्तर परसेंट फीसदी अच्छा लगता है सुन के, लेकिन अगर आप ये देखिए 2019 में हमने लॉन्च किया था तो हमारे सात महीने की सेल थी और 2020 में पूरे 12 महीने मिले, तो कुछ तो ग्रोथ जो हुई है वो हमारा 12 महीने का पीरियड था, इस वजह से मिली है। लेकिन I would like to say कि जो हमारा प्रोडक्ट है, जो हमने जो हमने प्रोडक्ट के अपने पिलर्स बनाए हैं कि टेक्नोलॉजी हमारी, जैसे एमजी हेक्टर है, आपने शायद सुना होगा, एमजी हेक्टर ने टेक्नोलॉजी में काफी आगे है। फिर हमने इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च करी, you know तीसरी गाड़ी ग्लॉस्टर जो ऑटोनोमस लेवल वन है वो लॉन्च करी, तो टेक्नोलॉजी में हमारी काफी आगे है। कस्टमर सर्विस में I would like to believe we provide probably one of the best service to the consumer in the industry. And then ये हमने कम्युनिटी सर्विस, और चौथा हमारा पिलर है डाइवर्सिटी। हमारे यहाँ हमने जेंडर डाइवर्सिटी में काफी काम किया हुआ है और हमारी 33% वर्कफोर्स विमेन है, प्लांट में भी और स्टाफ में भी। तो you know ये चारों पिलर्स मिला के आई थिंक कहीं ना कहीं तो रेजोनेट ये करती है कस्टमर्स के साथ। और जो हेक्टर है वो काफी अच्छी गाड़ी है, Z S E V probably I would I would say is the best electric vehicle in the country right now. तो you know तो सारा प्रोडक्ट और ये सारा सपोर्ट सिस्टम, इन सबका कहीं ना कहीं हाथ आया है इस तरह की ग्रोथ में।
जी हाँ, एक ये बात एक ये बात देखने वाली है कि इस सब में इकोनॉमी कैसे होगी, सबकी नज़र इस पर है और ख़ास तौर पर जिस तरह का कोरोना आज है, जिस तरह की मार है कोरोना की, जितनी सीवियर है कोरोना आज, आप कैसे देखते हैं इकोनॉमी आगे कैसे खुलती हुई नज़र आ रही है आपको?
आई थिंक फ्यूचर तो इंडिया के फंडामेंटल स्ट्रांग रहेंगे, uh, हैं, और uh, आगे मिड टर्म में सिचुएशन इंप्रूव हो जाएगी। सी अनफॉर्चुनेटली जब हमने ये सेकेंड वेव पीक देख रहे हैं अप्रैल में और मई में, इसमें जो लोगों का अनफॉर्चुनेटली काफी जो पर्सनल लॉस हो गया फ्रेंड्स में, फैमिलीज में, कम्युनिटी में, उसको तो अनफॉर्चुनेटली रिपेयर नहीं कर सकते हैं, लेकिन वो हमारे अब कंट्रोल में नहीं है। हमारे कंट्रोल में है कि जैसे कि हम अपनी कंपनीज के पॉइंट ऑफ से बात कर रहे हैं कि हम क्या कर सकते हैं, तो मेरे हिसाब से जून में सिचुएशन और काफी कंट्रोल हो जाएगी एंड जुलाई ऑनवर्ड्स फिर से ये खुलना शुरू हो जाएगा, जैसे हमने लास्ट ईयर अक्टूबर नवंबर में सीन देखा था। उसके बाद अगस्त सितंबर में फिर फेस्टिवल पीरियड आना की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। तो मेरे हिसाब से मेरी फीलिंग है कि जुलाई ऑनवर्ड्स हमारा फिर से हम अपवर्ड कर्व में आ जाएंगे एंड ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं रहेगा। ओनली थिंग इज इस बार हमें गलती एक चीज नहीं करनी चाहिए कि हमें वेव थ्री की तैयारी शुरू से करके रखनी चाहिए। तो वैक्सीनेशन जो करना है खूब करके रखना चाहिए और हमें ये मास्क वगैरह जो है ये नहीं कि एकदम से मास्क उतार दो आप और सोशल डिस्टेंसिंग को भूल जाओ, ये हमें केयरफुल रहना है, वैक्सीन और करना है सो दैट वेव थ्री एक वो फुस होके निकल जाए होपफुली इस बार, you know, और हम तैयार हैं। लेकिन इकोनॉमी डेफिनेटली इंप्रूव करेगी in my opinion from July onwards.
जी, ये एक बड़ी बात कह रहे हैं, इसको दोहराने की ज़रूरत है कि मास्क लगाए रखिए। आपने वैक्सीन लगाई है तो लग, नहीं लगाई है तो लगवाइए, और वैक्सीन लगाने के बावजूद मास्क लगाए रखिए और फिजिकल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखिए।
हाँ।
ये बड़ी बात है। वर्क फ्रॉम होम के बारे में अगर पूछूं तो क्या आपको लगता है कि ये अच्छा एक्सपेरिमेंट है, अनुभव है और आगे भी कुछ लोगों के लिए किया जा सकता है?
डेफिनेटली 100% हर जगह जो बात हो रही है वो हाइब्रिड मॉडल की बात हो रही है, क्योंकि 100% from home is not a good idea for long term. 100% from work, you know people don't want to do it now, right? तो हाइब्रिड मॉडल होगा uh, जिसमें कि आप फ्लेक्सिबिलिटी लोगों को काफी देंगे। You know हो सकता है जैसे हमारी कंपनी में बात चल रही है कि मे बी आप चार दिन काम करिए ऑफिस से और एक दिन हो सकता है आपको फ्री मिल जाएगा, आप घर से काम कर सकते हैं। या फिर कई चीजों में you know आपने अपने घर की लोकेशन से काम करना है। इनफैक्ट आप जैसे मान लो गुड़गांव में ऑफिस है, लेकिन आप अपने पेरेंट्स के घर गए हुए हैं आगरा में या मद्रास चेन्नई में या या कहीं भी लखनऊ में, तो you know आप वहां से भी ऑपरेट कर सकते हैं। तो बेसिकली ये सारी चीजें इवॉल्व होंगी धीरे धीरे, लेकिन ये फ्लेक्सिबिलिटी जो है it will force all of us to make sure कि ये हाइब्रिड मॉडल अब इंस्टीट्यूशनलाइज हो जाएगा स्लोली.
राजीव छाबा, आप अच्छा काम कर रहे हैं, एक बड़ा काम कर रहे हैं, कोरोना है इस काल में आप कर रहे हैं, उम्मीद है आगे भी आप ऐसे ही काम करते रहेंगे। आपने समय निकाला हमारे लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
No, thank you very much. Thank, thank you very much.
ABP news आपको रखे आगे।